Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की 20 फरवरी 2021 और देख लेते हैं इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो आज हम डिस्कस करेंगे इंडियन एक्सप्रेस के एडिटोरियल और आइडिया पेज से। फर्स्ट आर्टिकल है द क्वाड एंड्योर्स। ये आर्टिकल बहुत ही अच्छा है जिसमें अभी रिसेंटली जो फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई है, क्वाड्रिलेटरल जो ग्रुप है, सिक्योरिटी ग्रुप है उसकी, जिसमें इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूएसए, ये चारों कंट्रीज पार्टिसिपेट करते हैं। और एक मैसेज आया है कि जब से जो बाइडन ने प्रेसिडेंटशिप, जो प्रेसिडेंशियल अपना टेन्योर शुरू किया है, उसके एक महीना भी कंप्लीट नहीं हुआ है, उसके अंदर अंदर उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया। इसका मतलब क्या हुआ कि क्वाड के लिए एक बूस्ट है ये कि जो बाइडन ट्रंप की जो लेगेसी है, पर्टिकुलरली इंडो पैसिफिक रीजन या फिर आप कह सकते हो एशियन पिवट वाली जो पॉलिसी थी कि एशिया में जो चाइना का राइज हो रहा है लगातार, चाइना का जो असर्शन है उसको कैसे रोका जाए, तो उस चीज़ में अभी भी उसी स्टैंड पे कंटिन्यू करने की एक सिग्नल है कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो किया था वो जो बाइडन अभी विड्रॉ नहीं करने वाले हैं। तो अच्छा आर्टिकल है और अच्छा सिग्नल है इंडिया के लिए, देखेंगे। दूसरा आर्टिकल है that is between California and China, कि किस तरीके से कैलिफोर्निया में जो सिलिकॉन वैली है वहाँ से जो ये टेक्निकल जाइंट्स जनरेट हुए हैं, चाहे आप फेसबुक, गूगल, व्हाट्सएप इनकी बात करो, फेसबुक, गूगल, अमेज़ॉन, इन कंपनीज़ की बात करो, तो जो कैलिफोर्निया में लिबर्टेरियनिज्म है उसका कंपैरिजन अगर चाइनीज़ अथॉरिटेरियनिज्म से करें तो उसमें देखने को तो स्ट्रॉन्ग तो चाइनीज़ अथॉरिटेरियनिज्म दिखता है, पर दूसरी तरफ कैलिफोर्नियन जो लिबर्टेरियनिज्म है, जहाँ पर लिबर्टी को प्रमोट करते हैं, फ्रीडम को प्रमोट करते हैं, उन कंपनीज ने एक अमेजिंग सक्सेस रजिस्टर की। बट जिन प्रिंसिपल्स के बेसिस पे इन्होंने अपने आप को सक्सेस गेन करवाई है वो प्रिंसिपल्स अब डाइल्यूट होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो देखेंगे इस आर्टिकल में बहुत सारे फीचर्स हैं जिनके चलते अभी इन टेक्निकल जाइंट्स पे सवाल उठाए जा रहे हैं थ्रू आउट वर्ल्ड। और साथ में इंडिया का कंटेक्स्ट भी देखेंगे कि इंडिया क्या कर सकता है इन कंपनीज को रेगुलेट करने में। पर एक चीज़ और कि अगर रेगुलेशन किया जाता है तो कहीं जो स्टेट है, that means government जो है, वो अपनी तरफ से कुछ ज़्यादा ही रोल या ओवर कंट्रोल करना शुरू ना कर दे। देखेंगे इस आर्टिकल को, अच्छा आर्टिकल है। तो दो आर्टिकल्स तो हम डिस्कस करने वाले हैं एडिटोरियल पेज से। आगे देखें फिर आइडिया पेज पे अगर हम देखें तो बैकस्लाइडिंग एंड द रिस्पॉन्स, इस वाले आर्टिकल में हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से इमरजेंसी पीरियड के टाइम पे शुरुआत में इंटरनेशनल सपोर्ट मिला कि बहुत अच्छा रिजीम चल रहा है इंडिया में, बट टाइम जैसे जैसे बीता तो उसके बाद में बैकलैशेस आने शुरू हो गए थे, बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ा था इंडिया को। तो एक तो ये टेन्योर में थोड़ा एक बुक को एनालाइज किया जा रहा है राइटर्स के द्वारा, और साथ में करंट सिनेरियो को भी बताया जा रहा है कि किस तरीके से अभी इंडिया के सामने कुछ चैलेंजेज हैं, जैसे कि जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया था उसको इम्प्लीमेंट करने की बात आई थी, तो उस टाइम पर आप देखोगे कि कई कंट्रीज़ ने बिल्कुल ही मतलब इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस ने क्रिटिसाइज़ भी किया था इंडिया को, बट फिर भी इंडिया अपनी तरफ से अपनी बात को रखवाने में, मनाने में सक्सेसफुल रहा। पर देखने वाली बात यह है कि जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन का क्या बिहेवियर रहता है टुवर्ड्स द इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। तो देखेंगे इस आर्टिकल को भी। ये वाला आर्टिकल है the right to her testimony. अभी रिसेंटली केस तो आपको पता है ही कि एम जे अकबर ने जो डिफेमेशन केस रजिस्टर लगाया था प्रिया रमानी के अगेंस्ट में, तो उस केस में प्रिया रमानी की बात को माना गया था कोर्ट के द्वारा। तो देखेंगे इस आर्टिकल में कि कितनी इंपॉर्टेंट वैल्यूज़ या एक फेमिनिज्म का जो एक सिनेरियो है उसमें कहीं ना कहीं एक सपोर्ट का एक बेस दिखाई देता है इस पर्टिकुलर वर्डिक्ट से। तो जानेंगे इसमें कुछ आर्टिकल्स को भी डिस्कस किया गया, अच्छे अच्छा आर्टिकल है, देखेंगे। इसके अलावा नीचे वाला आर्टिकल है the language of loss. Bengali language के लिए बताया जा रहा है कि ट्वेंटी फर्स्ट जो फरवरी होता है इसको सेलिब्रेट किया जाता है मदर लैंग्वेज डे के, इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे के हिसाब के हिसाब से यूनेस्को के द्वारा, ठीक है। और उसी दिन आप देखोगे कि बांग्लादेश का लिबरेशन हुआ था और इसी लिबरेशन का मतलब इस टाइम पे ही उर्दू को इम्पोज करने की कोशिश की गई थी। इस टाइम पे बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ा था। नाइनटीन सेवेंटीज़ की बात चल रही है, सेवेंटी वन में तो लिबरेशन हो ही गया था बांग्लादेश का। तो बंगाली लैंग्वेज को लेकर के पूरा आर्टिकल है, बट फिर भी इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो हम निकालने की कोशिश करेंगे। अब देखते हैं एक एक आर्टिकल को डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है द क्वाड एंड्योर्स, ठीक है। इस आर्टिकल में देखो कि वाइड स्प्रेड स्केप्टिसिज्म थे, बहुत सारे डाउट्स थे कि जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन अपना सपोर्ट देगा कि नहीं क्वाड को। इंडिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया, इन तीनों ने मिलकर के यूएसए के साथ ये क्वाड का अपना जो एक विजन एनविसाज किया था वो कंटिन्यू रहेगा कि नहीं। बट एक वर्चुअली कॉन्फ्रेंस हुई इसमें और आप देखोगे जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ने ट्रंप की जो लेगेसी थी उसको कंटिन्यू रखा। नेशनल सिक्योरिटी टीम जो है जो बाइडन की, उसने इस चीज़ को अच्छे से समझने की कोशिश की है कि रियलिटी क्या है। देखो जो मिनिस्टर्स हैं, चार मिनिस्टर्स जो फेमिलियर हैं क्वाड थीम से, उन्होंने जब बातचीत की तो मेन फोकस क्या था, मैरीटाइम सिक्योरिटी इंश्योर करना, इंडो पैसिफिक रीजन में काउंटर टेररिज्म के लिए काम करना, कोविड नाइन्टीन मैनेजमेंट में कोऑपरेशन दिखाना एक दूसरे को, और सप्लाई चेन रेजिलियंस क्रिएट करना। कहने का मतलब कि कैसे भी करके अगर कोई क्राइसिस आता है फ्यूचर में तो उसको चारों मिलकर के साथ में टैकल करेंगे, साथ में रहेंगे, ठीक है। और नया एलिमेंट जो है वो है रूल ऑफ लॉ और डेमोक्रेटिक डेमोक्रेटिक रिस्टोरेशन। इस पर भी बात हुई कि म्यांमार में जो मिलिट्री कू हुआ है उसको जल्दी से अभी रिस्टोर कर देना चाहिए और एक जो कंट्री है वहाँ पर डेमोक्रेटिक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट का रूल आना चाहिए। क्वाड जो है ना सर्वाइव, ऐसा नहीं है कि केवल सर्वाइव ही कर रहा है। बट दूसरी तरफ आप देखोगे तो अमेरिका का जो बाई पार्टीशन सिस्टम है, बाई पार्टीशन सिस्टम मतलब कि दोनों तरफ की पार्टी, दोनों पार्टी मतलब वहाँ पर आप जानते हो कि एक तो डेमोक्रेट्स हैं, एक रिपब्लिक्स हैं, दोनों पार्टीज़ ने अपनी तरफ से एक सपोर्ट दिखाया है कि जो 2007 में जो सिस्टम डेवलप हुआ था क्वाड्रिलेटरल ग्रुप, उसको फेवर करने की कोशिश की है। देखो 2007 में क्वाड का आइडिया दे दिया गया था शिंजो अबे जापान के प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। उस टाइम पे प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए कौन थे? जॉर्ज डब्ल्यू बुश। उन्होंने अपनी तरफ से फेवर किया था। फिर उसके बाद में आप देखोगे कि दिल्ली और कैनबरा ने तो अपनी तरफ से तो थोड़ा सा पॉलिटिकल रिजर्वेशन रखा, जल्दबाजी नहीं दिखाई कि क्वाड में हमें कंटिन्यू करना है कि नहीं। बट बराक ओबामा ने इस चीज़ को आइडेंटिफाई किया और बराक ओबामा ने इस बात को कि न्यू एक आप जो चाइना की आप लगातार राइज हो रहा था ना, वो डिमांड कर रहा था कि एक नया जियोपॉलिटिकल फ्रेमवर्क तैयार हो जिसमें वर्ल्ड के जो आप कह सकते हो सारी डेमोक्रेसीज हैं या फिर जो कैपेबल डेमोक्रेसीज हैं जो साथ में आए और वर्ल्ड ऑर्डर को मेंटेन करके रखे, एक बैलेंस ऑफ पावर मेंटेन करके रखे। तो उसके लिए बराक ओबामा ने भी अपनी तरफ से पूरा कंटिन्यू रखा। साथ में जो आइडिया था यूएसए का पिवट टू एशिया, एशिया का जो बिल्कुल एक्सिस है, बिल्कुल सेंटर है उसमें, और साथ में इंडो पैसिफिक रीजन में एक फ्रीडम ऑफ नेविगेशन प्रोवाइड करना, उस चीज़ पर भी ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन ने बिल्कुल सही से ध्यान दिया और इस चीज़ को बिल्कुल भी एकदम इग्नोर नहीं किया। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने देखो थोड़ा सा यहाँ इंडो पैसिफिक रीजन से रिलेटेड जो, जो एक क्वाड ग्रुप था, इस क्वाड ग्रुप को रिवाइवल दिया और साथ में ये भी मतलब अपनी तरफ से असर्ट करने की कोशिश की कि क्वाड जो है वो ट्रंप की देन है। बट रियलिटी क्या है, क्वाड जॉर्ज डब्ल्यू बुश के टाइम पे आ चुका था। फिर उसके बाद में बराक ओबामा ने भी कंटिन्यू रखा इस ग्रुप की जो थीम थी या फिर बोला इस आइडिया को बनाए रखा। पर हाँ, डोनाल्ड ट्रंप ने इसमें एनर्जी बहुत डाल दी। इसके अलावा आप देखोगे चाइना को अब ज़्यादा टाइम तक इग्नोर किया नहीं जा सकता, क्योंकि चाइना अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज बन के उभर रहा है पूरी दुनिया के सामने। और ये कोविड नाइन्टीन के टाइम में अच्छे से देखा है, इंडिया ने भी देखा है, यूएसए ने भी देखा है, इवन यूके जैसे कंट्रीज़ ने भी बहुत अच्छे से देखा है कि चाइना पर ज़्यादा रिलाई नहीं किया जा सकता। और ऑस्ट्रेलिया को तो ट्रेड वॉर तक दे दिया था, मतलब धमकियां देनी शुरू कर दी थी, बोला कि आपके यहाँ से इन्वेस्टमेंट हम निकाल के ले जाएंगे। तो इससे क्या हो गया, सॉवरेनिटी या फिर आप कह सकते हो जो एक खुद की इंडिपेंडेंस है ना, उसको आप किसी के अंडर में ऐसे नहीं रख सकते, ठीक है। क्वाड का मोमेंटम देखें तो 2020 में कोविड नाइन्टीन क्राइसिस के टाइम पे और ज़्यादा इसको एक स्ट्रेंथ मिलती हुई दिखाई देती है। चाइना जो है वो अपनी लगातार असर्शन दिखा रहा है, चाहे वो ईस्टर्न लद्दाख हो, चाहे साउथ चाइना सी हो, और बीजिंग के बायलैटरल रिलेशंस है ना, इन सारे चारों के चारों जो क्वाड के मेंबर्स हैं इनके साथ में बिगड़े भी हैं। इसके अलावा थोड़ा सा कन्फ्यूजन ये भी था कि दिल्ली जो है वो अभी तक क्या, मतलब अभी जो करंट रिजीम चल रहा है इससे प्रीवियस रिजीम जो था वो थोड़ा सा रिलेक्टेंट थे। देखो उस टाइम पे गवर्नमेंट जो थी वो कोalition बेस्ड गवर्नमेंट थी, तो वहाँ पर बहुत सारी प्रॉब्लम थी। और रही सही में यूपीए गवर्नमेंट में सपोर्ट कम्युनिस्ट पार्टी का भी था जो कि प्रो चाइना है या फिर कम्युनि-, कम्युनिज्म को फेवर करती है। तो उस केस में क्या हो जाता है कि उस टाइम पे यूपीए गवर्नमेंट के पास में इतना ज़्यादा ऑटोनॉमी नहीं थी या फिर वो डिसीजन नहीं ले पाई थी। बट जैसे ही करंट रिजीम आता है तो जो हेजिटेशन थी ना कि हमें अमेरिका की तरफ जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए चाइना को काउंटर करने के लिए, वो हेजिटेशन ख़त्म हो गई और अल्टीमेटली क्वाड ग्रुप का जब रिवाइवल हुआ तो इंडिया ने अपनी तरफ से बिल्कुल ओपन हैंडेड अमेरिका की जो डिमांड थी या अमेरिका की तरफ से भी जो बातचीत हो रही थी उसको भी एंटरटेन किया और अपनी तरफ से अपनी बात भी रखी और अमेरिका ने भी इंडिया की रिस्पेक्ट की। ऐसे करके 2017 से 2020 के बीच में जितनी भी एक्टिविटीज़ हुई उसका रिजल्ट ये भले ही है कि चाइना के साथ में इंडिया का कॉन्फ्रंटेशन कभी तो डोकलाम में होता है, कभी ईस्टर्न लद्दाख में होता है, कभी सिक्किम में नाथुला में होता है, बट फिर भी इंडिया ने खुद को नहीं रोका। आज मिलिट्री क्राइसिस ईस्टर्न लद्दाख में चल रहा है, उसमें कोई डाउट नहीं है, बट फिर भी इंडिया ने अपने आप से जो आप कहोगे जो अपनी स्टांस थी, जो अपना एक रेजोल्यूशन है, उसको क्लियरली इंप्लीमेंट करने की कोशिश की है। और रही सही में पहली बार इंडिया ने अपनी तरफ से जो फॉर्मल वर्ड्स में क्वाड ग्रुप को आइडेंटिफाई किया है, स्टेटमेंट में डिक्लेयर किया है। देखो दिल्ली की फॉरेन पॉलिसी को अगर देखें तो वहाँ पर ट्रेडिशनलिस्ट जो है ना, परंपरागत सोच के जो लोग हैं वो तो थोड़ा सा डिफेंसिव खेलने की कोशिश करते हैं, बट करंट जो आप कह सकते हो सिस्टम चल रहा है, करंट जो गवर्नमेंट है वो थोड़ा सा एग्रेसिव है, ठीक है। तो ये देखो अपने आप में ग्लोबल ऑर्डर को भी कहीं ना कहीं आप एक डायरेक्शन प्रोवाइड करने का काम करेगा ये ग्रुप, ठीक है। और रीजनल ग्रुपिंग में भी आप देख रहे हो, कल हमने देखा था कि किस तरीके से कोविड डिप्लोमेसी, शाम का जो वीडियो डाला था उसमें देखा था कोविड डिप्लोमेसी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो स्टेटमेंट था उसमें क्या कहा गया था कि बोला कि हम एक वीज़ा प्रोवाइड करने के लिए रेडी भी हैं, एक फ्री फ्लो होना चाहिए एक्सपर्टाइज का, एक्सपी-, सॉरी एक्सपीरियंसेस का, इन सब का, ठीक है। तो इस तरीके से आर्टिकल खत्म है। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है between California and China. Article लिखा है प्रताप भानु मेहता ने। देखो इंडियन गवर्नमेंट भी हो सकता है जल्दी से कोई एक रेगुलेशन लेकर के आए जो ये बिग इंटरनेट रिलेटेड कंपनीज है ना, इनको कंट्रोल करने के लिए। पर हम देखेंगे कि जब भी कोई कानून बनेगा इन टेक्नोलॉजी जायंट्स को कंट्रोल करने के लिए, रेगुलेट करने के लिए, तो उसमें ग्लोबल और लोकल दोनों पर्सपेक्टिव पे ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। अब ग्लोबल पर्सपेक्टिव की अगर बात करें तो ऑस्ट्रेलिया से लेकर अमेरिका तक सभी कंट्रीज़ अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं कि ये जो बिग टेक की कंपनी, बिग टेक्नोलॉजी कंपनीज की पावर है उसको रेगुलेट किया जाए। देखो दो विजन यहाँ पर हमें थोड़े समझने होंगे इंटरनेट टेक्नोलॉजी की स्पेस के स्पेस को अगर रेगुलेट करना है तो। एक तो कैलिफोर्नियन लिबर, लिबर्टेरियनिज्म कि कैलिफोर्निया से जो बेस्ड कंपनीज हैं, जो यूएसए बेस्ड कंपनीज हैं, जो कि लिबर्टी की बात करती हैं, फ्रीडम की बात करती हैं, और दूसरी तरफ है चाइना की अथॉरिटेरियनिज्म। तो इन दोनों में अगर कंपेयर करोगे ना तो स्ट्रॉन्ग तो आपको चाइना का अथॉरिटेरियनिज्म लगेगा, पर कैलिफोर्निया बेस्ड जो ये लिबर्टेरियन मॉडल जो था ना, जिसमें फ्रीडम की बात की गई थी, freedom of expression, speech and expression, उसमें उन्होंने जो सक्सेस गेन किया है that is amazing, astonishing, है ना। तो उस उस बात को लेकर के कहीं ना कहीं उसी चीज़ के ऊपर freedom of expression, democratic ethos में बेस्ड ये कंपनीज है, उसी वजह से कहीं ना कहीं हमारे यहाँ पर इन कंपनियों को फ्लोरिश होने का मौका भी मिला। बट आज ये जो कैलिफोर्नियन लिबर्टेरियन मॉडल है ना, ये कहीं ना कहीं अंडर प्रेशर है और इसकी वजह है इनका इंटरनल कॉन्ट्राडिक्शन। इंटरनल कॉन्ट्राडिक्शन का मतलब हो गया कि इन्होंने जब शुरुआत की थी तब तो कुछ और कहा था, अब कुछ और ही निकल के आ रहा है। तो यहाँ पर राइटर हैं कुछ इश्यूज़ को हाईलाइट करना चाह रहे हैं। पहला कि ये जो बिग टेक्निकल कंपनीज है ना, इन्होंने जो क्लेम किया था ना, वो क्लेम अभी पूरा फुलफिल होता हुआ नहीं दिखा रहा। कहने का मतलब कि इनके अंदर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है कि शुरुआत में इन्होंने कहा कि लिबर्टी फ्रीडम इनकी बात की, और अब आप देखोगे तो इनका लिबर्टी और फ्रीडम को कर्ब करने का काम भी कर रहे हैं। ये ऑटोमेटिकली अपने आप को एक ऑर्बिटर की तरह मतलब असर्ट कर रहे हैं। तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट पहली चीज़। दूसरा क्या है कि ये बिग टेक्निकल कंपनीज जो है ना, वो मोनोपोली गेन करती चली जा रही हैं कि भाई हाँ हमारी ही ताकत चलती जाए। जैसे आप देखो इंडियन ई कॉमर्स मार्केट में अमेज़ॉन को एक तरीके से चैलेंज करने वाला कोई है क्या? दूसरा, आप अगर फ्लिप फ्लिपकार्ट भी देखोगे तो फ्लिपकार्ट भी पहले तो छोटी कंपनी इंडिया की थी, तब तक तो इतना था नहीं, जब फिर वॉलमार्ट ने उसको टेक ओवर किया है तब जाकर के थोड़ा सा वो स्टैंड कर पा रही है। तो मोनोपोली कितनी ज़्यादा स्टैब्लिश करने की कोशिश करती है। कहने का मतलब कि एक वर्ल्ड ऑफ फ्री कंपटीशन का नाम लेकर के ये आई थी और फिर उसके बाद में इन्होंने अपनी मोनोपोली स्टैब्लिश करनी शुरू कर दी। उसमें दो इनके जो स्टैंड रहे वो ये, एक तो टेक्नोलॉजी पर पकड़ और दूसरी फाइनेंस पर पकड़। तो इसका क्या हुआ, इनको जीत मिलने लग गई और ये मोनोपोलिस्टिक रिजीम को बनाने में सक्सेसफुल हो पा रही हैं। इन कंपनीज ने देखो ये बात ठीक है। और अच्छा दूसरी इसके अलावा दूसरी कंपनियां अगर हों, इन्होंने ये कहा था कि एक कॉम्पिटिटिव माहौल बनेगा तो दूसरी कंपनियां भी अपने आप ही प्रमोट होना शुरू हो जाएंगी, बट दूसरी कंपनियों को क्या करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ता है अपने आप को जस्टिफाई करने के लिए, और ये ग्लोबल प्लेटफॉर्म्स जो हैं उनके साथ में लोकल प्लेटफॉर्म्स को फाइट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पर क्या है कि जो वैल्यूएशन होती है ना, जो पैसा होता है कि कितना बेस है इनके पास में, वहाँ पर कहीं ना कहीं, और एक तो पैसे की पावर और दूसरी तरफ अपनी मोनोपोली स्टैब्लिश करना चाह रहे हैं, तो ये एक कॉन्फ्लिक्ट आ रहा है ना इनका, जो कंपटीशन वाला जो वर्ल्ड क्रिएट करना था उसको, तो वो जो चीज़ है यहाँ पर भी इंटरनली एक बहुत बड़ा सवाल उठता है इन कंपनियों की फंक्शनिंग पे। तीसरा, इनकी जो एल्गोरिदम है, किस बेसिस पे ये सर्च अपने सर्च इंजन को काम करवाते हैं, कौन से प्रोडक्ट सबसे ऊपर आएंगे, कौन सी न्यूज़ सबसे ऊपर आएगी, वो जो एल्गोरिदम है ना उसकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, कुछ पता ही नहीं है कि क्या काम कर रही है, कौन काम कर रही है। तो इस चीज़ को लेकर के एक आप कह सकते हैं एक एक्सपर्ट है जिनका नाम है फ्रैंक पेस्क्वेले, उन्होंने कहा है ये ब्लैक बॉक्स सोसाइटी है, कुछ क्लियर नहीं है, ये अपने आप में एक अंधेरे मतलब अंधेरी नगरी है जहां पर बहुत ही अच्छे तरीके से बाहर बैठे हुए जो किंग्स हैं वो अपने हिसाब से रेगुलेट करते हैं, अपने हिसाब से। तो ये ओपेक एल्गोरिदम है ना, इसमें ट्रांसपेरेंसी लाने की ज़रूरत है। यहाँ पर ना तो मतलब जो इंस्ट्रूमेंट, ये इंस्ट्रूमेंट हम कंसिडर करते हैं कि एल्गोरिदम बहुत ही ट्रांसपेरेंट है, फ्री है, ओपन है, इक्विटेबल सोसाइटी को प्रमोट करेगी, बट ये एल्गोरिदम की अकाउंटेबिलिटी अभी तक कोई फिक्स नहीं कर पाया है। ये बहुत बड़ा सवाल है। इसके अलावा चौथा इशू क्या जाता है, ये जो कंपनियां हैं इनका इकोनॉमिक इम्पैक्ट भी बहुत ज़्यादा है। देखो जा, बोला तो ये जाता था कि हाँ चलो ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटिव इम्प्लीकेशंस बहुत सारे आएंगे। कहने का मतलब अगर एक कंपनी अमेजोन जैसे प्लेटफॉर्म बनेंगे तो ये कंपटीशन लेकर के आएगी और भी बहुत सारी कंपनियां अपने आप राइज होंगी। बट नए प्लेयर्स तो आए, पर कितना सारा बिजनेस लॉस हो गया वो भी तो देखने वाली बात है ना। छोटे मोटे जो बिजनेस करने वाले लोग हैं उन लोगों को कितनी परेशानी का सामना करना पड़ता है। हाँ, ऑल्दो कि अमेजोन ने या फिर ये जो बड़ी कंपनियां हैं ये ये कहती हैं कि चलो ठीक है कि आप हमारे साथ में कोलैबोरेट कर लो, हम आपके प्रोडक्ट हमारे प्लेटफॉर्म पे बेच देंगे, ठीक है। बट प्रॉब्लम कहाँ पे आ जाती है, अमेजोन ही नहीं, ये उबर, ओला, ये सारी उठा करके देख लो जहाँ पर इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट आ रहा है, ठीक है, या फिर इधर देख लो फेसबुक, गूगल की इनकी बात कर लो, तो ये छोटे बिजनेसेस के साथ में कोलैबोरेशन करते हैं। बट वही बात है, जब एल्गोरिदम की अकाउंटेबिलिटी, ट्रांसपेरेंसी नहीं है तो क्या पता कि किस बेसिस पे ये सर्च में कौन सी कंपनियों को ये ट्रीट कर रहे हैं। कल की एक रिपोर्ट आई थी कि अमेजोन जो है वो अपने ही लोगों के या कुछ कुछ ही ग्रुप्स की जो प्रोडक्ट हैं उनको प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट देता है। कहने का मतलब अगर आप सर्च करोगे तो अमेजोन के कोई भी प्रोडक्ट आप सर्च कर रहे हो तो सबसे ऊपर ही ऊपर सजेशन उन्हीं लोगों के देंगे जो लोग अमेजोन से कॉलेशन रखते हैं या अमेजोन में उनका इंटरेस्ट है या फिर वो इन्वेस्टमेंट रखते हैं। सेम चीज़ गूगल पे अप्लाई होती है, सेम चीज़ फेसबुक पे अप्लाई होती है। तो इस तरीके से बोला कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा आ रहा है, प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट बहुत ज़्यादा दिया जा रहा है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए ऑस्ट्रेलिया में तो देखो रेगुलेशन को इंट्रोड्यूस भी किया जा चुका है कि ये जो कंपनियां हैं ये बिजनेस हाउसेस की न्यूज़ भी यूज़ करती है और फिर उसके बाद में उनको पेमेंट भी नहीं देती, इस चीज़ को भी वो टैकल करना चाह रहे हैं। तो ये जो इकोनॉमिक इनइक्वालिटी और पावर की इनइक्वालिटी, पॉलिटिकल पावर की इनइक्वालिटी, ये चीज़ें भी बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो रही हैं। इसके अलावा पांचवा इशू क्या आ रहा है कि ये जो कंपनियां हैं ये अल्टीमेट हबरिस दिखा रही हैं। हबरिस का मतलब होता है एक तरीके से आप एरोगेंस दिखाते हो या फिर एक्सेसिव प्राइड दिखाते हो कि हाँ हमारे बराबर कोई है ही नहीं, ठीक है। देखो इन्होंने सॉवरेन पावर को कहीं ना कहीं टेक ओवर करना शुरू कर दिया है। सॉवरेन पावर का मतलब हो गया कि जैसे एक इंडिया एक सॉवरन कंट्री है, ये अगर रेगुलेशन लेकर के आएगा तो ये थोड़ा ना पूछेगा कि अमेजोन बता भाई क्या कानून बनाए क्या ना बनाए। तो उस केस में अगर अमेजोन अपनी मोनोपोली स्टैब्लिश कर लेता है और इंडियन गवर्नमेंट अगर कानून बनाए और अमेजोन उसके अगेंस्ट में चले जाए और इंडियन गवर्नमेंट बैकफुट पे चली जाए, तो सॉवरन पावर को टेक ओवर किया कि नहीं? एग्जैक्टली वही चीज़ यहाँ पर राइटर बताना चाह रहे हैं। साथ में ये जब शुरू हुई थी तो इन्होंने एक फ्रीडम ऑफ स्पीच एक्सप्रेशन के लिए बातचीत करने की शुरुआत की थी, बट आज देखो कि जब डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट थे और उन जब उन्होंने ट्वीट किए थे तब तो उनकी ट्वीट्स को बहुत ज़्यादा प्रमोशन मिलता था, और जैसे ही उनका टाइम पूरा हुआ और जैसे ही इस प्रेसिडेंटशिप खत्म हुई तो उनके अकाउंट, सोशल मीडिया अकाउंट को ही उन्होंने बंद कर दिया। तो ये तो इनकी कहीं ना कहीं अपनी खुद की अथॉरिटी या आप कह सकते हो मोनोपोली का ही एक रिजल्ट रहा ना। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं कंसर्निंग है, इन पर ध्यान देने की ज़रूरत है। फेसबुक का रिएक्शन देखो, ऑस्ट्रेलिया का जैसे कानून आया, बोला कि हम आपके यूजर्स को बैन कर देंगे हमारे प्लेटफॉर्म पे, हम आपके यूजर्स को हमारे प्लेटफॉर्म पे कोई भी न्यूज़ है वो शेयर करने से मना कर देंगे। तो ये चीज़ें तो कहीं ना कहीं अपनी दादागिरी लगाने वाली बात ही होगी ना। तो यहाँ पर डिमांड किस चीज़ की हो रही है कि ये जो टेक्नोलॉजिकल और ये इकोनॉमिक फोर्स है ना, इस फोर्स को रेगुलेट करना चाहिए, नहीं तो ये सॉवरेन कंट्रोल को अपने हाथ में लेती चली जाएंगी। फाइनली राइटर ये बोल रहे हैं, देखो चिंता का कारण और भी ज़्यादा है कि ये बड़ी कंपनियां जो है ना वो डेमोक्रेसी पे या फिर डेमोक्रेटाइजेशन के इफेक्ट को ज़्यादा प्रमोट करने वाली थी, बट रियलिटी क्या हो गई है कि ये जो कैलिफोर्नियन जो लिबर्टेरियनिज्म है ना, ये कहीं ना कहीं डेमोक्रेसीज को एम्पावर करती करती उनको अब जिसके लिए बेसिक चीज़ होती है फ्री स्पीच का जो राइट होता है, राइट टू फ्री स्पीच, उसको अब वेपनाइज करना शुरू कर दिया है। वेपनाइज का मतलब कि भाई आज अगर कोई भी स्टेटमेंट दिया जाता है तो उस स्टेटमेंट को उस प्लेटफॉर्म पे वो रखना चाहती है कि नहीं रखना चाहती, उसके लिए कोई रूल नहीं है, ना एल्गोरिदम में अकाउंटेबिलिटी है। तो कौन से अकाउंट को डिलीट करना है कौन से को नहीं रखना, वो ट्विटर, फेसबुक और ये जो, जो टेक्निकल जाइंट्स हैं वो अपने मन के हिसाब से करते हैं। तो इसका मतलब तो ये हो गया ना, freedom of speech and expression जो कि डेमोक्रेसी का बिल्कुल बेसिक एथो है, उसको भी वो अपने हिसाब से रेगुलेट कर रही हैं, तो ये भी उनके हाथ में एक ताकत हो गई। तो ये और सबसे ज़्यादा बड़ी बात जो आ रही है वो ये कि ज़्यादातर मूवमेंट अगर गवर्नमेंट्स के अगेंस्ट में चल रहे हैं, उन इश्यूज़ को, उन मुद्दों को ज़्यादा हाईलाइट किया जाता है, ठीक है। तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं बहुत बड़ा सवाल उठाती है। तो ये जो मॉडल था ना पूरा का पूरा, कौन सा, कैलिफोर्नियन लिबर्टेरियनिज्म वाला, इस पर भी अब सवाल उठ रहे हैं। देखो सभी डेमोक्रेसीज एक डिलेमा में, एक दुविधा में फंस चुके हैं कि किस तरीके से इनको टैकल करें। स्कॉट मॉरिसन ने प्रधानमंत्री मोदी को कॉल किया फेसबुक के इशू पे, और क्वाड में भी इस पर बातचीत हो रही है कि किस तरीके से, देखो क्वाड तो चाइनीज अथॉरिटेरियनिज्म को कंट्रोल करना चाहता ही है, बट अब ये कैलिफोर्नियन लिबर्टेरियनिज्म है ना, ये भी कहीं ना कहीं बहुत बड़ा सरदर्दी का कारण बनता चला जा रहा है सोवरेनिटी, सोवरन पावर्स जो हैं, या फिर अब आप कहोगे जो स्टेट है उस पर।
ठीक है, इसी तरीके से पोलैंड में भी एक नेशनल कॉन्टेक्स्ट अपने आप में ही चलता चल पड़ा है कि जो अथॉरिटेरियनिज्म है वो उसको गवर्नमेंट अपनी तरफ से प्रमोट भी कर रही है वहाँ पर, क्योंकि पोलैंड थोड़ा सा इन्फ्लुएंस्ड है किससे, कम्युनिज्म से, तो वहाँ पर थोड़ा सा अथॉरिटेरियनिज्म का सिस्टम आ रहा है। बट जो ट्वीट, ट्विटर है उसको बिल्कुल मना कर दिया कि आप सेंसर नहीं करोगे अगर कोई भी स्टेटमेंट आपके वहाँ पे पोस्ट किया जाता है। तो देखो केवल इस नाम पर कि जो ये रिजीम है, जो भी अभी टेक्निकल जाइंट कंपनीज अपने हिसाब से चला रही हैं, उनका अगर मोनोपोली हो गई, उनकी पावर अगर बन गई है, तो केवल इस नाम पर कि वो पूरे सिस्टम को हिला के रख देंगी, उनको अगर फ्री छोड़ा जाएगा तो वो बहुत ही एक अनजस्टिफाइबल वे में आगे जाना आगे जाना होगा। तो इंडिया भी जो है देखो चिंता में तो है और चिंता ही करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर इकोनॉमिक इंटरेस्ट को ध्यान में रखें और वाकई में जो डेटा यूजर्स हैं वर्ल्ड के या इंडिया के, उनके राइट्स को प्रोटेक्ट करना हो तो इसमें एक बैलेंस की ज़रूरत है। इंडियन कंपनीज देखो आइकॉनिक वे में आगे तो बढ़ रही हैं, ठीक है, बट उनके लिए जो स्पेस बनाना चाहिए, जो उनको जो एक कंपटीशन का माहौल देना चाहिए, उनको एक सेल्फ रिलायंस का जो स्पेस प्रोवाइड करना चाहिए, उसके लिए कहीं ना कहीं थोड़े से प्रोटेक्शनिज्म की तरफ जाने की ज़रूरत पड़ती है। बट वही चीज़ है कि ये बिग जो टेक्निकल कंपनीज हैं ये कहीं ना कहीं अपने आप को असर्ट लगातार करती करती चली जा रही हैं और एक्सप्लॉइट कर रही हैं इंडियन मार्केट को। देखो पिछले कुछ सालों की अगर बात करें, इंडिया ने <clears throat> sorry लगातार यूएसए के साथ में अपने रिलेशन अच्छे करने की कोशिश की है और आज देखो इंडिया और यूएसए के रिलेशन भी अच्छे हैं। तो उस टाइम पर तो इंडिया ने इतना अपनी तरफ से ज़्यादा स्टैंड लिया नहीं था, बट आज देखें तो आत्मनिर्भर भारत अभियान जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने शुरू किया है, ये एक जेन्युइन आइडियोलॉजिकल पुश है कि हाँ वाकई में अभी इंडिया को ज़रूरत है कि वो अपने आप को सेल्फ रिलायंट बनाए। क्योंकि पहले तो यूएसए क्या कह सकता था, क्योंकि इंडिया जस्ट आप कह सकते हो ना, हमने देखा कि प्रीवियस आर्टिकल में भी देखा था कि यूएसए के साथ में जो रिलेशनशिप थी वो थोड़ी सी एक तरीके से क्वाड को लेकर के थोड़ा सा हेजिटेशन थी इंडिया में। पर अब अगर इंडिया अपनी तरफ से कोई रेगुलेशन लेकर के आ रहा है, आत्मनिर्भर भारत अभियान शुरू कर रहा है, तो क्या टेस्ला यहाँ पर आके इन्वेस्ट नहीं करेगा? जी बिल्कुल टेस्ला यहाँ पर आके इन्वेस्ट करेगा, क्योंकि सबसे बड़ी बात क्या है, आज माहौल क्या चल रहा है वो ये है कि कैसे भी करके ज़्यादा से ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ कहाँ पर है। और बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ अगर देखें तो जब प्रोटेक्शनिज्म आता है ना, तो देखो वहाँ पर थोड़ा सा कंसर्न बन जाता है। बट इंडिया का जो आइडिया है, यहाँ पर मैं राइट थोड़ा सा हम थोड़ा हटके ले रहे हैं कि इंडिया का जो आइडिया है आत्मनिर्भर भारत का, वो ये है कि ग्लोबल सप्लाई चेन में अपनी तरफ से इंपॉर्टेंट रोल प्ले करे, खुद तो अपनी ज़रूरतों को पूरा करे ही, बाकी ग्लोबल डिमांड को भी पूरा करे। अब बाद में राइटर यहाँ पे थोड़ा अब पॉलिटिक्स में उतर जाते हैं, जो हमारे बिल्कुल भी काम की नहीं है।
जो हम शायद आंसर में बिल्कुल काम भी नहीं कर पाएंगे। तो पॉइंट क्या है यहाँ पर, हमें ज़रूरत है कि कैलिफोर्नियन लिबर्टेरियनिज्म जो है ना उसको सही तरीके से सोच समझ के एक बैलेंस बनाने की ज़रूरत है, एक लेजिटिमेसी क्लियर करने की ज़रूरत है कि वाकई में वाजिब चीज़ क्या है, उसके हिसाब से रेगुलेशन हो। तो कंसर्न देखे, इंडिया का कंसर्न देखा और क्या करना चाहिए वो देखा। अब देखने वाली बात यह है कि होता है क्या, टाइम बताएगा। साइंस एंड टेक्नोलॉजी अपने आप में बहुत बड़ा बूस्टर है एक ग्रोथ रजिस्टर करने के लिए, बट चैलेंजेस भी बहुत सारे हैं। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है the right to her testimony. Article लिखा हुआ कविता कृष्णन के द्वारा। देखो ये बहुत ही बड़ी रिलीफ थी जब प्रिया रमानी को, जो कि विक्टिम थी सेक्सुअल हरासमेंट की, उनको फ्री किया गया है एक डिफेमेशन केस से, मानहानि केस से, जो कि रजिस्टर करवाया गया था एमजे अकबर, जो कि फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर भी रह चुके हैं और ये एक एडिटर भी रह चुके हैं एक बड़े मीडिया हाउस में। तो आप देखोगे कि ये जो एक्विटल है, ये जो फ्री किया गया है, ये बहुत ही ज़्यादा आप देखोगे डिपेंडेंट किस पे कर रहा था कि जो प्रिया रमानी और उनके साथ में जो गज़ला वाहब और उनकी जो लॉयर थी जिसका नाम था रेबेका, जो कि एक फेमिनिस्ट लेडी है, ठीक है। तो इन्होंने मिलकर के और फिर अपनी जो स्ट्रेंथ दिखाई, अपनी जो सॉलिडारिटी दिखाई, उसका ये रिजल्ट है, ठीक है। तो ये जो चीज़ है, ये जो रिजल्ट है, ये जो वर्डिक्ट है, ये बिल्कुल क्लियर करता है कि वुमेन जो है अगर अपनी बात को खुले में आकर के बोलें और अगर उनके साथ में कुछ गलत हुआ है, वर्क प्लेस पे अगर हैरेसमेंट हुआ है, तो उनको आप प्रोटेक्शन देने में ये वर्डिक्ट बहुत सपोर्ट प्रोवाइड करेगा। वुमेन अगर सेक्सुअल हैरेसमेंट के अगेंस्ट में बोलती हैं तो उसका मतलब ये नहीं है, देखो सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो क्या आती है वुमेन को अगर अपने सेक्सुअल हैरेसमेंट के अगेंस्ट में बोलना होता है, प्रूफ कलेक्ट करना, कोई उनके सपोर्ट में नहीं बोलता, और रही सही में कि उनको टाइम बहुत लगता है अपनी बात को रखने में। सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या रहती है इसमें कि वो बहुत ज़्यादा प्रेशर में रहती है, मेंटल ट्रॉमा में रहती है। वजह कि जॉब लेने गई और उसी टाइम पर अगर उनका हैरेसमेंट हुआ और वो अगर अपनी बात को उठा करके बाहर रखें तो वो बॉस उनको जॉब से निकाल देगा, एक तो ये डर। दूसरा जो सोसाइटी है वो कहीं ना कहीं उनको शक की नज़र से देखना शुरू कर देगी। तो ये जो चीज़ें थी ये बहुत बड़े सवाल थे, बट अल्टीमेटली ये जो प्रिया रमानी की जो टीम थी पूरी, उन्होंने अपनी सॉलिडारिटी दिखाई और जब मौका मिला तो उन्होंने अपनी तरफ से पूरी बात रखी और उसका अल्टीमेटली रिजल्ट उनके फेवर में आया। तो ये एक कहीं ना कहीं बूस्टर का काम करेगा। देखो इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म की अगर हम बात करें तो वुमेन को प्रोटेक्ट करने की जब भी बात आती है तो वहाँ पर बहुत सारे सवाल पहले ही सोसाइटी खड़ा करना शुरू कर देती है। इसके अलावा मीडिया की बात करो, सोशल मीडिया की बात करो, आजकल ये कुछ ऐसे प्लेटफॉर्म्स तैयार हो गए हैं जहाँ पर वुमेन अपनी खुद की डिग्निटी के लिए, अपने खुद के लिए सेल्फ डिफेंस में अपनी बात को रख सकती हैं। तो यहाँ पर रीज़न करना, जो एग्जिस्टिंग जो भी जो आप कह सकते हो जो भी वैल्यू सिस्टम है उनको, उन पर सवाल उठाना और उन फिर फिर बाद में एक निर्णय तक पहुंचना, एक फाइनल वर्डिक्ट तक पहुंचना, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है और उसमें आपके अंदर खुद में कॉन्फिडेंस हो वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। देखो सबसे बड़ी बात तो क्या जाती है कि जो प्रिविलेज क्लास से जो विशेषाधिकार या फिर अपर क्लास के जो पैसे वाले जो लोग होते हैं उनमें जो मेल जो होते हैं ना वो कहीं ना कहीं अपनी दादागिरी ज़्यादा चलाते हैं और पर्टिकुलरली बात की जाए सेक्सुअल वायलेंस की तो वो कहीं ना कहीं वुमेन की डिग्निटी को इंजर करने में कोई मौका नहीं छोड़ते हैं। ठीक है, रेपुटेशन की अगर बात आए, सभी की नहीं होती, बाकी कई केसेस में होती है। ठीक है, बात आ रही है कि यहाँ पर रेपुटेशन को आपने कंपेयर किया था वुमेन की डिग्निटी को, कि एमजे अकबर ने अपनी तरफ से कहा कि बोला मेरी मानहानि हुई है, बट कोर्ट ने जो कहा वो चीज़ बहुत ही सही थी, वो हम आगे देखेंगे कि क्या स्टेटमेंट था कोर्ट का। इसके अलावा आप देखोगे इंडिया में sexual violence at work place को रोकने के लिए 2013 में कानून भी लाया गया था। उस कानून के आने के बावजूद अभी भी कहीं ना कहीं इसकी इम्प्लीमेंटेशन में प्रॉब्लम रहती है। बट जब ये पूरा केस चला इनका, और रही सही में 2012 का जो निर्भया केस था दिल्ली में, वहाँ पर भी हमने देखा कि किस तरीके से वुमेन डिग्निटी को बिल्कुल तार तार कर दिया गया था। वो चीज़ें कहीं ना कहीं आप देखोगे उनको हमें इस सोसाइटी में जो प्रॉब्लम हो उसको सही करने की ज़रूरत है। बट वही चीज़ है कि ये जो वर्डिक्ट आया है ना, जिसमें फेवर किया गया है प्रिया रमानी को और उनके स्टैंड को, और ये कहा गया है कि अगर 10 साल क्या कई दशकों बाद में भी अगर एक लेडी अपनी सेक्सुअल हैरेसमेंट के अगेंस्ट में अगर अपनी आवाज़ उठाए तो उनको प्रोटेक्शन मिलनी ही चाहिए, क्योंकि वो सिचुएशन ही अलग होती है जिस सिचुएशन में वो फंसी रहती है और वो अपनी आवाज़ उठा नहीं सकती है। ठीक है, और साथ में वर्डिक्ट में क्या कहा कोर्ट ने अपनी तरफ से, जज ने क्या कहा था कि अगर रेपुटेशन इंजर हो रही है और उसको आप अपहेल्ड करना चाह रहे हो तो उस केस में आपको पहले ये ध्यान रखना पड़ेगा कि आर्टिकल 21 में जो एनविसाज करता है right to right to life with dignity, और दूसरा right to equality article 14 and 15 में, आप उनको राइट टू रेपुटेशन के अगेंस्ट में मिनिमाइज नहीं कर सकते हो। आर्टिकल 21 और आर्टिकल 14 और आर्टिकल 15 ये ज़्यादा सुपीरियर है as compare to right to reputation. तो सीधी सी बात क्या है कि जब कभी भी रेपुटेशन की अगर बात आए और अगर वहाँ पर डिग्निटी की बात आ जाए वुमेन की, तो इस केस में तो ये वर्डिक्ट वाकई में एक कहते हैं ना फाउंडेशन स्टोन का काम करने वाला है आने वाले टाइम पे। देखो प्रिया रमानी वर्डिक्ट जो है ना वो मेन किस पे बेस्ड था, एक हैशटैग मीटू मूवमेंट शुरू हुआ था 2018 में, जिसमें हॉलीवुड में सबसे पहले ये शुरुआत हुई थी कि मेरे साथ में भी बहुत बुरा हुआ है। हैशटैग मीटू का मतलब ये था कि मेरे साथ में भी बहुत बुरा हुआ है जब मैं जॉब किया करती थी, या अभी मैं जॉब कर रही हूँ तो अभी हुआ है मेरे साथ ऐसा। तो जो सेक्सुअल हैरेसमेंट हुए थे ना वर्क प्लेसेस पे, तो वहाँ पर जो फीमेल्स थी वो मुखर होकर बिल्कुल ओपनली उन्होंने अपनी बात कही, एक तरीके से अपने आप को एक्सप्रेस किया कि हम लोग पहले नहीं बोल पाए, अब हम बोल पा रहे हैं। तो जब सिचुएशन होती है ना, उस सिचुएशन में वो अपने आप को खुद से फाइट करवाती हैं, बट रियल में सोशल मीडिया पे इस तरीके के कैंपेन चलते हैं और उनको मौका मिलता है अपने आप को एक्सप्रेस करने का, तो उसका फ़ायदा उनको डेफिनेटली मिलता है ही। देखो आज के टाइम पे अगर बांग्लादेश की बात करें तो लगभग 60% फैक्ट्री वर्कर्स जो हैं अपैरल फैक्ट्री में काम करती हैं, जो कपड़ों की फैक्ट्री में, उनको हैरेसमेंट का सामना करना पड़ता है। ऐसे ही गुआंगजू चाइना में 70% फीमेल, उनको फैक्ट्रीज में जो वर्कर हैं, ठीक है, उनमें 70% फीमेल को सेक्सुअली हैरेस किया जाता है। ऐसे ही 15% तो चाइना में जो लेडीज़ हैं वो जॉब को भी क्विट कर देती है। इसके साथ साथ में बांग्लादेश में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आ रही है, बांग्लादेश का जो हमने देखा ना 60% जो औरतें हैं जिनके साथ में सेक्सुअल हैरेसमेंट होता है उनका वर्क प्लेस पे, तो वो हाईली सेक्सुअलाइज इसलिए कर दिया जाता है कि उनको डिसिप्लिन में रखा जाए, कि उनको कंट्रोल कर लिया जाए, बट वो कंट्रोल करने का तरीका is not right. ठीक है, बहुत सारी स्टडीज़ हुई है इंडिया में कि इसी तरीके की सच्चाई इंडिया में भी निकल के आई है। नवंबर 2018 में All India Progressive Women Association ने ट्रेड यूनियंस के साथ में मिलकर के एक इवेंट हैशटैग मी टू के साथ साथ में ऑर्गेनाइज किया, जिसका नाम था hashtag me too working class women share, women share, जो कि बेंगलुरु में शुरू हुआ था। तब उन्होंने आउटलाइन किया कि किस तरीके से construction, waste worker, sex worker, labour laws या फिर लॉ अगेंस्ट सेक्सुअल हरासमेंट, ये सारे हैं। देखो इतने सारे प्रोविजंस हैं हमारे यहाँ पर वुमेन वर्कर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, बट जब रियलिटी आती है ना तो वहाँ पर एग्जीक्यूशन बहुत वीक है। उनको डर क्या रहता है, वो अपनी बात से मतलब एक जो परपेट्रेटर्स हैं, जो अपराधी हैं, उनका नाम भी नहीं बता सकते, क्योंकि उनको जॉब का या फिर पेमेंट का डर रहता है कि कहीं पेमेंट ना अटक जाए, कहीं हमारी जॉब ना चली जाए। आज लेबर कोड आ गए, 4 लेबर कोड पास हुए हैं। उन चारों लेबर कोड में सबसे बड़ी मुश्किल का या दुख का कारण क्या बता रही है राइटर कि वहाँ पर लेबर यूनियन बनाना मुश्किल हो जाएगा, और जब लेबर यूनियन नहीं बनेगी तो एक यूनिटी में जब तक वुमेन नहीं आएगी तो उनको कॉन्फिडेंस नहीं मिलेगा, और कॉन्फिडेंस नहीं मिलेगा तो सेक्सुअल हैरेसमेंट के अगेंस्ट में ये जो फाइट है ये कैसे कंटिन्यू करेगी, तो इसे अटेंशन में लेने की ज़रूरत है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है back sliding and the response. Article लिखा हुआ है प्रतिनव अनिल और क्रिस्टॉफ जेफरलॉट के द्वारा। देखो ये बोल रहे हैं कि हमने एक बुक पे रिसर्च की, बुक का नाम है इमरजेंसी इंडियाज फर्स्ट डिक्टेटरशिप, या बुक लिखी थी हार्पर कॉलिन, कॉलिंस ने 2021 में अभी। तो उसको ये एनालाइज कर रहे हैं कि किस तरीके से वेस्टर्न डेमोक्रेसी का क्या आइडिया रहा है दिल्ली को लेकर के, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ट्रेड को लेकर के कि कितना व्यापार इंडिया उनके साथ में करता है, तो उसका कितना असर इंडिया को समझने में करता है। मतलब दिल्ली के लिए जो उनकी आइडियोलॉजी है ना, या जो उनकी सोच है, वो ट्रेड पर बहुत ज़्यादा रिलाई करती है। आज देखो जगुआर फाइटर जब यूके यूके से परचेज़ किए थे इंडिया ने, ठीक है, तो उस टाइम पे Indo British economic committee establish कर दी थी जनवरी 1976 में। ये टाइम है इमरजेंसी का, ध्यान रखना। और देखोगे आप लंदन ने अप्रैल में अपनी तरफ से मतलब जो बातचीत की थी उसमें बहुत ज़्यादा प्रेज किया गया था। इवन आर्म डीलर जो थे, जो जगुआर जो फाइटर थे वो प्रोवाइड किए थे, तो मतलब एक तरीके से लंदन में अच्छी एक इमेज बनना शुरू हो गई थी इंडिया की, जबकि इधर इमरजेंसी थी। आगे देखो ब्रिटिश सपोर्ट की अगर बात करें तो इंडियन गवर्नमेंट को ज़्यादा मिला, और चाहे फिर वो कोई सी भी हो, चाहे बाई, बाई पार्टीशन जो था, मतलब वहाँ पर जो इंग्लैंड में है एक लेबर पार्टी है, कंजर्वेटिव पार्टी है, तो दोनों की तरफ से बहुत सपोर्ट मिला था। ऐसे ही इसके अलावा आप देखोगे मिसेस गांधी को जो है एक मतलब वहाँ पर एक राइटर थे, ठीक है, उन्होंने बिल्कुल क्लियर बोला कि मिसेस गांधी जो है वो डिक्टेटर बनना चाहती हैं। बट उस टाइम पर जो मार्गरेट थैचर जो थी वहाँ की प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने भी बोला कि बोला इमरजेंसी जो है ना वो इंडिया के लिए अच्छी है, इंडिया को इंडिया को इन, इस इमरजेंसी ने बहुत उभार दिया जब वर्ल्ड जो था वो रिसेशन या इन्फ्लेशन के चंगुल में फंसा हुआ था। तो आप देखो कि किस तरीके से ट्रेड का असर था। ट्रेड का मतलब पूरा व्यापार अगर अच्छा चल रहा था तो इंडिया के साथ में रिलेशन, इंडिया के ऊपर स्टेटमेंट बिल्कुल फेवरेबल। ऐसे ही एफसीओ ने भी अपनी तरफ से कंकर किया था कि अथॉरिटेरियन रिजीम जो है ना वो बेटर रहता है डेमोक्रेसी की बजाय, ठीक है। तो बोले कि इससे क्या होता है कि इंडिया जो अपने आप को एक टारगेटेड मैनर में आगे बढ़ा सकेगा, और वर्ल्ड पर अगर इंडिया एक बर्डन बन सकता था तो वो बर्डन बच जाए, बर्डन नहीं बन पाएगा। साथ में 1976 में ओवरसीज़ डेवलपमेंट मिनिस्ट्री, मतलब हमारी जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री है, उन्होंने भी आप देखो, सॉरी, जो ब्रिटेन की ओवरसीज़ डेवलपमेंट मिनिस्ट्री थी, उन्होंने इंडिया पर, इंडिया को एड जो प्रोवाइड की वो कितनी की थी, 30% एक्स्ट्रा। तो आप देख सकते हो ना ट्रेड का कितना असर था। इसके अलावा आप देखो ब्रिटेन के अलावा फ्रेंच प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, वो इंडिया में 1976 में विजिट पर भी आए थे, ठीक है, और उन्होंने ये कहा था कि बहुत बढ़िया रिजीम चल रहा है, बहुत अच्छा सिस्टम है यहाँ पर। इवन डच मैन्युफैक्चरर्स मतलब नेदरलैंड्स की तरफ से भी इंडिया को बहुत सपोर्ट मिला था। दूसरा, इसके अलावा वर्ल्ड बैंक ने भी इंदिरा गांधी के उस टाइम के रिजीम को बहुत ज़्यादा प्रेज किया था कि वाकई में इंडस्ट्रियल रिलेशन में कितना अच्छा इंडिया इंडिया कितना अच्छा काम कर रहा है, जो इंडियन वर्कर्स हैं उनको कितना फेवर मिल रहा है। इवन आप देखोगे जो एड जो मिलती थी ना इंडिया को, वो एड भी बढ़ा दी।
तो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस ने आप देखो कि कितना ज़्यादा इंडिया के ऊपर फेवर दिखाया। देखो उस टाइम पे बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी, देखो एक तो बांग्लादेश को लिबरल कर लिबरलिज लिबरलाइजेशन ऑफ बांग्लादेश, उसकी वजह क्या थी कि पाकिस्तान जो है वो थोड़ा सा डिक्टेटरशिप की कोशिश कर रहा था और बांग्लादेश को लिबरेट कराना और बांग्लादेश को एक डेमोक्रेटिक कंट्री के तौर पे बना देना, तो उसके बेसिस पे भी थोड़ा फेवर था इंडिया के लिए। रही सही में उस टाइम पर आप देख ही रहे हो सारा का सारा कि ट्रेड ज़्यादा हो रहा था और ट्रेड का असर। ऐसे ही अमेरिका में भी रिएक्शंस जो थे वो कहीं ना कहीं फेवरेबल थे, चाहे लंदन टाइम्स की बात करो चाहे न्यूयॉर्क टाइम्स की बात करो वो। पर हाँ ये बात ठीक है कि उस टाइम पे क्रिटिसिज्म भी हाईलाइट होने लग गया था, बट उस टाइम पर बिल्कुल डिस्कार्ड कर दिया गया था उस क्रिटिसिज्म को, ठीक है। तो राइटर एक ही चीज़ बोलना चाह रहे हैं, देखो ये बुक का कंटेंट है, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है। एक ही चीज़ बोलना चाह रहे हैं कि 1975 में जब इंडिया के ट्रेड रिलेशन अच्छे थे वेस्टर्न कंट्रीज़ के साथ में, उस टाइम पर तो उन्होंने बहुत सही काम, बहुत मतलब प्रेज किया, बहुत ज़्यादा अपलिफ्ट किया। पर जैसे ही टाइम बदलता है और यूएसए गवर्नमेंट जब थोड़ा सा अपना स्टांस थी उसको टर्न में लेना शुरू कर देती है, तो फिर बाद में बोलना शुरू करता है कि जो इमरजेंसी है वो बहुत गलत थी। 600 मिलियन लोगों को जो मिड 1940s में राइट्स दिए गए थे, मतलब 1947 में क्या हुआ, इंडिपेंडेंट एक डेमोक्रेटिक कंट्री बन गया था, बोला कि वो सारे राइट्स एकदम से ख़त्म कर दिए गए हैं। अब इस तरीके का यू टर्न ले लिया गया और शुरुआत की थी यूएस ने। और फिर उसके बाद में आप जानते हो बैक टू बैक फिर क्रिटिसिज्म होना शुरू हुआ इमरजेंसी का, और उसी चीज़ को ये बुक कहीं ना कहीं हाईलाइट कर रही है, ठीक है ना। तो इंटरनेशनल रिलेशन का क्या माहौल रहता है, देखो ट्रेड बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, इसीलिए डिप्लोमेसी बोली जाती है, डिप्लोमेटिक मैनर में क्लियर नहीं होता कुछ भी। ऐसे ही हमारे यहाँ पर जो क्रिटिक थे जैसे कि रामचंद्र गुहा जी, ठीक है, उनकी आप बुक भी पढ़ते हो UPSC में सोशियोलॉजी से रिलेटेड जो बुक है उनकी, उसमें उन्होंने अपनी तरफ से बिल्कुल क्लियर किया था, मतलब अपनी तरफ से उन्होंने भी हाईलाइट किया कि जो 1976 का जो टाइम था, इमरजेंसी का पीरियड का जो टाइम था वो कितना मुश्किल था, और अल्टीमेटली लंदन टाइम्स ने भी क्रिटिसाइज़ करना शुरू कर दिया और फिर बाद में इमरजेंसी को रिवॉक भी कर लिया जाता है। फिर देखो वॉशिंगटन पोस्ट ने भी अपनी तरफ से वो क्रिटिसाइज़ करना शुरू कर दिया। वैसे तो देखो इतना इंपॉर्टेंट है नहीं ये सारा, बट राइटर अब यहाँ पे लेके जा लेके आना चाह रहे हैं करंट सिनेरियो पे कि 2018 में जो यूनाइटेड नेशन के स्पेशल रिपोर्टर हैं जो कि रेसिज्म एंड रेशियल डिस्क्रिमिनेशन या जेनोफोबिया मतलब इंसानों से डर लगना और रिलेटेड इंटॉलरेंस, उन्होंने अपनी तरफ से बोला कि अभी जो करंट रिजीम है वो बहुत ज़्यादा ही रिलीजियस बेसिस पे काम कर रहा है, और जैसे सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया था तो बोला वो कहीं ना कहीं फंडामेंटली डिस्क्रिमिनेटरी है। इवन ह्यूमन राइट्स कमीशन जो है उन्होंने भी इंडिया के स्टैंड को क्रिटिसाइज़ किया। इसके अलावा जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट है उसको भी डाइल्यूट करने की डिमांड की कि आपके पास में देखो ये होम मिनिस्ट्री इसको देखती है फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट को, कि कितना पैसा आ रहा है बाहर से, जो एनजीओ के पास पैसा आ रहा है उसको। तो बाहर से डिमांड की जा रही थी बार बार कि एक तो इसको थोड़ा सा रिव्यू किया जाए, क्योंकि इसमें क्या था जो एनजीओ के पास पैसा आ रहा था तो उसका कहीं ना कहीं इंडिया की पॉलिटिक्स को डायरेक्शन देने का एक डर कहीं ना कहीं राइज हो रहा था, तो इसलिए इसको रेगुलेशन को थोड़ा टाइट कर दिया गया। ऐसे ही अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट, उसको भी बोला है कि बेसिक ह्यूमन राइट्स के अगेंस्ट में है, बोला इसको भी थोड़ा करेक्ट करो क्योंकि इंडिया जो है वो कहीं ना कहीं ऑब्लाइज्ड है कि वो ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करे। ऐसे ही आगे देखोगे यूरोपियन यूनियन की पार्लियामेंट ने पार्लियामेंट ने भी अपनी तरफ से क्रिटिसाइज़ किया था जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट था, बट इंडिया ने इस पूरे रेजोल्यूशन को काउंटर करने में सक्सेस तब गेन की जब अलग अलग कंट्रीज़ ने, यूरोपियन यूनियन के जो मेंबर्स हैं उन्होंने ये कहा कि बोला कि सी ए ए जो है वो इंडिया का एक इंटरनल मैटर है। तो इस तरीके से क्या हो गया, इंडिया ने अपने हिसाब से बहुत मैनेज किया। और देखोगे आप फरवरी 2020 के टाइम पे जब दिल्ली में राइट्स चल रहे थे उस टाइम पे डोनाल्ड ट्रंप की विजिट भी होती है और डोनाल्ड ट्रंप ने क्या कहा, बोला कि इंडिया की जो वैल्यूज़ हैं उनको एडमायर किया जाता है throughout planet. Hindus, Muslim, Sikhs, Jains, Buddhist, Christian, Jews, ये सारे के सारे यहाँ पर साइड बाय साइड वर्शिप करते हैं और एक हारमोनी में रहते हैं। इस तरीके के स्टेटमेंट आए। साथ में आज आप देखोगे क्वाड एक ग्रुप है जिसमें ऑस्ट्रेलिया, जापान, इंडिया, यूएसए साथ में आए हैं चाइना के एक्सपेंशन को रोकने के लिए। तो अभी इंडिया के लिए फेवरेबल कंडीशंस है सारी, क्रिटिसिज्म भी है, ऐसी बात नहीं है, बट जो आप पॉलिटिक्स की बात करो और वहाँ पर एक जब मुद्दा आता है that is Chinese expansion, तब इंडिया की रेलेवेंस अपने आप बन जाती है, क्योंकि सभी कंट्रीज़ का ये सोचना है कि चाइना को अगर कंट्रोल या टैकल करना है तो इंडिया बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। अब देखो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन क्वाड को किस तरीके से देखता है, वैसे तो देखो मीटिंग हो चुकी है तो टाइम बताएगा आगे क्या होता है। बाकी इसमें हमने कुछ जानने की कोशिश की कि ट्रेड का कितना ज़्यादा असर रहता है इंटरनेशनल रिलेशंस में और किस तरीके से धीरे धीरे फिर बाद में ट्रेड जब डाइल्यूट होता है तब जा कर के राइट्स की बात करते हैं। और हमेशा एक चीज़ ध्यान रखनी चाहिए हमेशा कि कभी भी इंटरनेशनल रिलेशंस की आप बात करो तो नेशनल इंटरेस्ट को आपको सबसे ऊपर रखना होता है। आप नेशनल इंटरेस्ट को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते हो, किस में हमारा फ़ायदा है पहले वो ध्यान दें और फिर आगे हमारी पॉलिसीज़ बननी चाहिए इंटरनेशनली। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है the language of loss. Article लिखा हुआ है दाऊद हैदर के द्वारा। देखो 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन को ईस्ट पाकिस्तान में एक आपका ईस्ट पाकिस्तान का मतलब हो गया आज का बांग्लादेश, ठीक है। ईस्ट पाकिस्तान में बोले प्रोटेस्ट शुरू हो जाते हैं कि जब उन पर उर्दू जो है एक ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पे इम्पोज की जाती है, बोला बंगाली लैंग्वेज को आप छोड़ो और उर्दू लैंग्वेज को मानो। तो ऐसे करके बांग्लादेश में बहुत ज़्यादा एक नाराज़गी आती है, बोले कि हम हमारी मदर टंग को क्यों छोड़ें। तो उसी बेसिस पे आप देखोगे 21 फरवरी को इंटरनेशनल मदर डे की तरह और सेलिब्रेट किया जाता है यूनेस्को के द्वारा, और शुरुआत हुई थी 1999 में। अब फिर राइटर जो हैं वो बांग्लादेश, बांग्ला जो बंगाली लैंग्वेज है उसके बारे में पूरी डिटेल बता रहे हैं कि बहुत सारे कंट्रीज़ हैं, जैसे कि नॉर्डिक कंट्रीज़ की बात की जा रही है मेनली। नॉर्डिक कंट्रीज़ मतलब नॉर्दर्न यूरोपियन कंट्रीज़, बोलो वहाँ पर उसमें आप देखोगे स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड, डेनमार्क, ये सारे कंट्रीज़ आ जाते हैं, ठीक है, नॉर्दर्न यूरोपियन कंट्रीज़। बोलो वहाँ पर डबल लैंग्वेज की बात की जाती है, मतलब एक प्राइमरी एजुकेशन के टाइम पे बोला एक तो आप अपनी खुद की ऑफिशियल लैंग्वेज पढ़ो और एक आपकी मदर टंग जो है उसके बारे में पढ़ो। इससे बोला है कि जो इंडिविजुअल अपनी मदर टंग पे कमांड अच्छी रखता है उसकी ऑटोमेटिकली दूसरी जो लैंग्वेजेस है उन पर भी कमांड बनती चली जाती है। ऐसे ही स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड के सब अर्बन एरियाज़ हैं, टाउन एरियाज़ या फिर जो हिंटरलैंड एरियाज़ है, वहाँ पर स्कूल चिल्ड्रन को बहुत हद तक दो दो लैंग्वेजेस के बारे में बताया जाता है और उसमें बंगाली लैंग्वेज जो है ना वो बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट दिखाई देती है। फिर उसके बाद में आप देखोगे कि अरब लैंग्वेज को तो कहीं ना कहीं अरब अरब रिफ्यूजीज़ जो कि जर्मनी में गए थे उन, या फिर टर्की के जो लोग जर्मनी में रहते हैं उन लोगों की डिमांड थी कि अरेबिक लैंग्वेज को आप यहाँ पर अलाउ करो, ऑफिशियली रिकॉग्नाइज करो। तो उसको तो देखो 2015 में रिकग्निशन मिल गया, बट बांग्ला, हिंदी, उर्दू, तमिल ये अभी भी कहीं ना कहीं कम्पीट कर रही हैं, थोड़ा सा डिमांड कर रही हैं कि कैसे भी करके उनको प्लेटफॉर्म मिले। बट प्रॉब्लम क्या है जर्मनी में कि देखो सबसे बड़ी मेन बात क्या है, क्यों ये इतना एंटरटेन कर रहे हैं वेस्टर्न कंट्रीज़, इसके पीछे की एक बात तो मैं बता देता हूँ, वो ये कि यहाँ पर पॉपुलेशन कर रही है डिक्लाइन और यहाँ पर पॉपुलेशन को सस्टेन करने के लिए रिफ्यूजीज़ को एक्सेप्ट करने में प्रॉब्लम नहीं है। पर हाँ ये ठीक है कि वहाँ पर पॉलिटिकल सिस्टम को ये जो रिफ्यूजीज़ हैं वो अनस्टेबल कर देते हैं, पर फिर भी वहाँ पर पॉपुलेशन डिक्लाइन कर रही है, ह्यूमन रिसोर्स की जब कमी आ रही है तो उस केस में थोड़ा सा पैसिफाई करना भी बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो उस केस में क्या है, जर्मनी ने अपनी तरफ से जब ये रिफ्यूजी क्राइसिस आता है ना तो उनको एक्सेप्ट करने से मना भी नहीं किया था। तो अरेबिक लैंग्वेज को तो चलो ठीक अलाउ कर दिया, बट अभी भी बांग्ला, हिंदी, उर्दू, तमिल ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा स्ट्रगल कर रही है कि कैसे भी करके वहाँ पर एक्सेप्टेबिलिटी बने। पर प्रॉब्लम क्या है, वहाँ पे कोई भी प्रोफिशिएंट टीचर नहीं है, एक्सपर्ट्स वहाँ पे अवेलेबल नहीं है जो इन लैंग्वेजेस को पढ़ा सके।
ऐसे ही यूके में अगर बात करें तो ब्रिटिश पार्लियामेंट में बहुत सारे एमपीज हैं जो कि बांग्लादेश के ओरिजिन के हैं। और आप देखोगे लंदन में, प्रॉपर लंदन में बांग्लादेश की वीकली, मतलब बांग्ला लैंग्वेज में वीकली न्यूज़पेपर या न्यूज़ लेटर्स हैं वो पब्लिश होते हैं, ठीक है। ऐसे टीवी चैनल चलते हैं, एफएम चलते हैं। तो बांग-, बंगाली लैंग्वेज के बारे में मेनली इस आर्टिकल में बताया हुआ है। फिर लास्ट में यही वही चीज़ें हैं कि कुछ जगह ऐसी भी है कि धीरे धीरे अब बंगाली लैंग्वेज जो है वो खुद डिक्लाइन कर रही है। आप यहाँ पर राइटर बता रहे हैं कि कोलकाता, कोलकाता वेस्ट बंगाल की कैपिटल है, पर जैसे ही पार्टीशन हुआ इंडिया का तो बंगाली लोगों के दिमाग में क्या सेट हो गया कि जो बंगाली लैंग्वेज है वो बांग्लादेश की लैंग्वेज है, वो बोले वेस्ट बंगाल की लैंग्वेज नहीं है, वेस्ट बंगाल की लैंग्वेज तो हिंदी है। तो ऐसे करके आज देखोगे कोलकाता में लगभग 53% जो पॉपुलेशन है वो हिंदी स्पीकिंग है, ठीक है। इसके अलावा जो लोग हैं, जो पेरेंट्स हैं, वो अपने बच्चों को इंग्लिश लैंग्वेज की जो एजुकेशन है वो प्रोवाइड कर रहे हैं। दूसरा क्या होता है, देखो मदर टंग या फिर आप कहोगे ना लोकल लैंग्वेजेस, उनमें प्रॉब्लम क्या रहती है कि जॉब ओरिएंटेशन, मतलब जॉब उनको नहीं मिलती है, इंटरनेशनल एक्सपोजर नहीं ले पाते हैं, इस वजह से वो अपनी मदर टंग को जल्दी से छोड़ते हैं, या फिर पेरेंट्स कहीं ना कहीं इंग्लिश जैसी जो वेस्टर्न या फिर जो डोमिनेट करने वाली लैंग्वेजेस हैं उनकी तरफ ज़्यादा टिल्टेड दिखाई देते हैं। तो बोलो उसकी वजह से क्या होता है, धीरे धीरे जो नेटिव लैंग्वेजेस हैं वो डाइल्यूट हो रही हैं, वो ख़त्म होती चली जा रही हैं। यही चीज़ बांग्लादेश में भी अप्लाई की जा रही है कि वहाँ पर भी लोग जो हैं अब बंगाली की बजाय ज़्यादा इंग्लिश पढ़ा रहे हैं अपने बच्चों को, ठीक है। और तो बाकी वही चीज़ें बताई जा रही है कि 21 फरवरी 1952 को जो कुछ भी हुआ था वो मेरा जन्मदिन भी था, वो सारी चीज़ें हमारे काम की नहीं। बेसिकली राइटर जो है ना, ये बांग्लादेश के पोइट हैं, इन्होंने ये आर्टिकल लिखा था बंगाली में ही, पर स्वाति घोष ने इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके फिर ये पब्लिश हुआ है न्यूज़पेपर में। तो बेसिकली देखो पॉइंट ये आ जाता है कि लैंग्वेजेस को रेलेवेंट बनाने के लिए उनके वही आजकल सब लोग इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा सोचने लग गए हैं कि किस चीज़ की ज़्यादा रेलेवेंस है, अर्निंग किससे पॉसिबल हो पा रही है, ठीक है। तो इस तरीके से Discussion यहीं ख़त्म है। Thank you very much.